को एक ऐसी कहानी के बायर में बताने जा रही हूँ जो आर के नारायन ने लिखी है ये में इंग्लिश का बहुत ही इंपोर्टन क्वेश्टन है स्टोरी से बहुत सारे क्वेश्टन्स पूछे जा चुके हैं लेट्स बिगिन मैनीटर ओफ मालगुडी के कैरेक्टर्स देख लेते हैं पैटर है नट्राज का जो के एक प्रिंटिंग प्रेस ओनर है नट्राज एक बहुत जादा सीधा सादा इंसान है जिसके बहुत सारे दोस्त है उसका एक दोस्त है जो के एक poet है और एक journalist है जिसका नाम है सेन अब सेन जो है वो एक कहानी लिख रहा होता है कृष्णा के उपर उसका एक employee भी है जिसका नाम है सास्त्री किसका नट्राच का उसका दोस्त भी है ये है वासू वासू जो कि एक टैक्सी डर्मिस्ट है ये विलन होता है इस नॉवल का वासू जो है बहुत ही हटा कटा इंसान है जिसके एक-एक हाथ हतोड़े जैसा है और वो एक बुली है वो लोगों को परेशान करता है ये है मुट्टू जो के टी शॉप ओनर है जिसकी मदद से नटराज जो है वासू के इरादे जान पाता है ये भी उसका दोस्त होता है और ये उसकी मदद करता है यह है कुमार जो के एक elephant है जिसे नटराज ने मेंपी हिल से लाया है medical treatment के लिए यह वही हाती है जो उसके दोस्ट जो poet है जो sane है उसके exhibition में present किया जाने वाला होता है और जिसे वासू मारना चाहता है यह है रंगी जो के एक temple dancer और एक prostitute है जिसे वासू अपने घर में रखता है The Man Eater of Malguri यह जो plot है story का वो एक आदमी जो है नटराज उसके अतराफ खूमती है जो के एक printing press चलाता है और रहता है वो अपने पुर्खों के घर में जो के है Malguri टाउन में ना यह Malguri जो है वो एक fictional town है जो के है South India में नटराज अपनी जिन्दगी बहुत ही अराम से बिता रहा होता है अपने दोस्तों के साथ जो के एक poet है एक journalist है जिसका नाम सेन है और उसका जो employee है सास्त्री एक दिन वासू नाम का एक टैक्सी डर्मिस्ट आता है Malguri टाउन में वो ढूनने लगता है वाइल लाइफ मेंपी हिल्स के खरीब में टैक्सी डर्मिस्ट एक ऐसा इंसान होता है जिसका काम होता है कि वो मड़े हुए जानवर और पंचियों की खाल निकाले और उसमें एक special type का material भरे और उन्हीं ऐसा दिखाए जैसे कि वो जिन्दा है तो जब टैक्सी डर्मिस्ट वासू आता है नत्राज की दुकान पर नत्राज की प्रिंटिंग प्रेस पर तो वो कहता है कि मुझे 500 विजिटिंग कार्ट स्प्रिंट कराने है अब नत्राज को पता नहीं क्यूं इसकी कंपनी अच्छी नहीं लगती है उसके behavior की वज़े से नत्राज नहीं जानता है कि यह वासू जो है वो या तो एक दोस्त है या फिर दुश्मन पस उसके behavior की वज़े से वो उसे पसंद नहीं करता उसकी company को वासू जो है वो एक बुली है उसे एक राक्षसा यानि के दीमन से compare किया गया है जो comparison किया है नत्राज और उसके employee सास्त्री ने तो वासू जो है वो अपने आपको self invite कर लेता है नत्राज के घर में जो के है printing press के उपर का हिस्सा जो के खाली है वो वहाँ रहने को आ जाता है और कहता है कि जब तक उसे रहने के लिए कोई दूसरी जगा नहीं मिलती वो यही रहेगा तो वासू एक बुली है बुली यानि कि वो इनसान जो दूसरों को तंग करता है जो बहुत ही नर्म सुभाफ के लोग होते हैं उन्हें जो इनसान तंग करता है उसे बुली कहते है अब नट्राज नहीं जानता कि ये वासू जो है वो किस intention के साथ उसके घर में रहने आया है लेकिन वासू तो ये सोच लेता है कि ये जगा मेरी activities के लिए और मेरे जो इरादे हैं उनके लिए ये जगा बहुत अच्छी है अब जो वासू है जो टैक्सी डर्मिस्ट है वो जो है बहुत जादा बुली करता है नट्राज के दोस्तों को उसके कस्टमर्स को वो यहां तक के एक pet dog को शूट कर देता है ना सिर्फ एक pet dog बलके बहुत सारे जानवर और पंची को भी वो शूट कर देता है वो mempy hills में रहने वाले जितनी भी जानवर है उनको मार डालता है और वो उस इलाखे में मशूर हो जाता है कि ये है टैक्सी डर्मी जब नच्राज सवाल करता है वासू से कि ये क्या हरकतें कर रहा है तो वासू जो है वो गुस्से में आ जाता है कि कैसे तुमने मेरे काम पर सवाल उठाया और वो केस ठोक देता है नच्राज के उपर वो केस ठोक देता है rent control authority में कि नत्राज जो है वो औरतों को entertain करता है और disturb करता है सुकून मालगुरी टाउन का अब जो नत्राज होता है उसका एक दोस्त होता है जो के एक poet है वो लिख रहा होता है poetry Krishna के उपर तो अब उसकी book के release की बारी आती है तो वो एक function organize करता है अब जो वासू होता है वो एक अच्छा आदमी नहीं होता वो रंगी नाम की एक प्रोस्टिट्यूटर को अपने घर में रखता है तो जब ये फेस्टिवल ये फंचिन और्गनाईज होने वाला होता है तो रंगी जो है वो आकर नटराज को इनफर्म करती है वासू जो है वो कुमार को मारना चाता है अब कुमार जो है वो एक हाती होता है जो नटराज लेकर आया है मेंपी हिल से वो देखता है कि ये जो कुमार है वो अन्वेल है तो वो उसका ट्रीट्मेंट कराता है अपने एक दोस्त की मदद से यूँके वो अच्छा आदमी है इसलिए उसके बहुत सारे दोस्त है तो ये जो तो ये जो कुमार नाम का हाती होता है वो उसके पोएट दोस्त के फंचन में प्रेजन किया जाने वाला होता है अब जैसे ही नटराज को पता चलता है रंगी से के कुमार को मारने वाला है वासू तो वो अपने टी शॉप ओनर जो के है मुथू उससे मदद लेता है तो नटराज को पता चलता है कि वासू किस तरह कुमार को शूट करने वाला है अपने collection और अपने business के लिए नटराज बहुत कोशिश करता है मगर उसे रोक नहीं पाता नटराज एक और बार कोशिश करता है बद देखता है कि वासू तो सो रहा है फिर अगले morning ये जो elephant है वो function में आराम से जा रहा होता है और अगले दिन उसे मालूम होता है नटराज को कि वासू तो मर चुका है रिपोर्ट में तो ये आया है कि वासू जो है उसे किसी blunt weapon से मारा गया है जो case होता है उसे फिर close कर दिया जाता है मगर ये जो वासू का जो incident हुआ है उसकी वज़े से नटराज के printing press की बहुत बदनामी हुई है और उसके दोस्तों की भी और हर कोई उसे avoid करने लगता है नटराज को बाद में मालूम पड़ता है उसके दोस शास्त्री से कि उसने रंगी से सुना है कि वासू जो है उसका खतल नहीं किया गया है बलकि एक मच्छर को मारते हुए उसकी मौत हो जाती है मच्छर जो है उसके सर पे बैठ जाता है और वो अपने ही हतोड़े के हाथ से उस मच्छर को मारने के चकर में वो खुद का ही खून कर देता है जिसकी वज़े से उसकी सिर्दिमाग की एक रख फड़ जाती है और वो अचानक से मर जाता है और यहाँ पर यह स्टोरी कतम होती है इस मेसिज के साथ कि बुराई जो डीमन्स होते हैं डिविल्स होते हैं और जो मॉंस्टर्स होते हैं वो उनका अंत एक ना एक दिन हो ही जाता है उनके इरादों की वज़े से अब देखिये दोस्तों वासू तो आया था कुमार को मारने लेकिन उसकी नियत की वज़े से वो खुद ही मर गया